बच्चों, आज हम पोटेशियम आयोडाइड जल तंत्र के बारे में पढ़ेंगे। पोटेशियम आयोडाइड जल तंत्र का प्रवस्था आरेख किस प्रकार से होता है और इसके क्या-क्या लक्षण होते हैं, इसके बारे में देखेंगे। तो हम सबसे पहले जो है के आई वाटर सिस्टम, ये हमारा जो टॉपिक है के आई वाटर सिस्टम, के आई जल तंत्र के बारे में हम आज समझेंगे, के आई वाटर सिस्टम, ठीक है। अब देखिएगा इसका जो प्रवस्था आरेख है उसको पहले हम यहाँ ड्रॉ करेंगे और फिर उसके हम विभिन्न लक्षणों को देखेंगे। तो इस तरीके से हम जो है उसको ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर 100% एच टू ओ और यहाँ 100% पोटेशियम आयोडाइड के आई होता है। यहाँ हम टेम्परेचर को ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड मानते हैं और इस तरीके से यहाँ पर जो है वक्र जो आते हैं उन वक्रों को हम इस तरीके से ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ ए बिंदु मानते हैं, यहाँ पर ए ओ बिंदु और यहाँ पर हम बी बिंदु मानते हैं बच्चों, ठीक है। यहाँ जो ताप होता है वो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड होता है और यहाँ जो ताप होता है वो minus twenty three degree centigrade होता है, ठीक है। यहाँ पर जो परसेंटेज होती है वो के आई की परसेंटेज जो होती है वो फिफ्टी टू परसेंट होता है बेटा, ठीक है। तो यहाँ हम कंपोजिशन ऑफ क्या लेते हैं, composition of K I, percentage K I, ठीक है, composition of percentage K I लेते हैं यहाँ पर, यानी कि के आई का प्रतिशत संगठन हम यहाँ पर लेते हैं, ठीक है। तो इस तंत्र की जो मुख्य विशेषताएं उनको हम इस तरीके से ले लेते हैं कि जो वक्र ए ओ है, ये वाला जो वक्र ए ओ है, इस वक्र में देखें कि जो बिंदु ए है वो जल का हिमांक बिंदु है, ये वाला बिंदु जल का हिमांक बिंदु है, ठीक है। इस बिंदु पर बर्फ व जल प्रवस्था साम्यावस्था में होते हैं। यहाँ पर देखें तो बर्फ और जल साम्यावस्था में होते हैं। जब जल में क्याई मिलाते हैं तो जल का हिमांक घटता है, ऐसे चलते हैं हम। जब जल में क्याई मिलाते हैं तो हम ए वक्र के अनुदिश चलते हैं और इसका हिमांक जो है वो घटता है, ठीक है। और वक्र ए ओ की दिशा में हम बढ़ते हैं, यहाँ से यहाँ तक हम बढ़ते हैं, ठीक है। हम्म, ये वक्र जल का हिमांक वक्र कहलाता है। कौन सा वक्र कहलाता है? फ्रीजिंग कर्व कहलाता है। कौन सा? ए ओ वक्र की अगर हम बात करें, ए ओ वक्र, ए ओ वक्र की अगर हम बात करें तो ये जो वक्र है ये हिमांक वक्र कहलाता है, हिमांक वक्र कहलाता है, ये हिमांक वक्र कहलाता है, जिसको हम फ्रीजिंग कर्व भी कहेंगे। क्या बोलेंगे इसको हम? फ्रीजिंग कर्व भी कहते हैं, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पर इस वक्र पर होता क्या है, इस वक्र पर ठोस बर्फ और तथा के आई का जल में विलयन साम्य अवस्था में रहते हैं। क्या क्या रहते हैं? इस वक्र पर क्या होता है देखो, इस वक्र पर ठोस बर्फ यानी कि सॉलिड आइस, सॉलिड आइस और किसका सॉल्यूशन जो है के आई का जल में जो विलयन होता है, के आई का जल में विलयन होता है, वो के आई का विलयन जल में विलयन जो होता है वो साम्य अवस्था में रहते हैं। कौन से वक्र पर? ए ओ वक्र पर, ठीक है ना। तो यहाँ देखें तो इस वक्र पर ठोस के आई का जल में विलयन प्रवस्थाएं साम्य अवस्था में रहती हैं, है ना। यहाँ देखें तो घटकों की संख्या दो है यहाँ, ठीक है, घटकों की संख्या दो है, ठीक है ना। कौन कौन से घटक है? एक तो के आई है और एक है वो आइस यानी कि वाटर के फॉर्म में। तो हम इस पर यदि इस वक्र पर यदि हम स्वतंत्रता की कोटि की गणना करना चाहें तो हम जो है स्वतंत्रता की कोटि का मान हम ज्ञात कर सकते हैं F is equal to C minus P plus one से, F is equal to C minus P plus one से, F is equal to C minus P plus one से हम जो है स्वतंत्रता की कोटि का मान हम ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ देखिएगा ए ओ वक्र की जो हम देखें तो ए is equal to यहाँ देखें अपन तो दो घटक हैं, टू, ये टू कंपोनेंट सिस्टम माइनस दो प्रवस्थाएं और प्लस वन, तो दो से दो कैंसिल हो गया तो F is equal to one, यानी कि यहाँ स्वतंत्रता की कोटि एक आती है। यानी ये जो वक्र है ये एक चर तंत्र वक्र है। कौन सा? एक चर तंत्र वक्र, यूनिवेरिएंट जो है वो ये वक्र है। इससे स्पष्ट होता है कि प्रत्येक ताप पर विलयन का संगठन निश्चित होता है, ठीक है। यदि हम वक्र ओबी की बात करें, वक्र ओबी, ये वक्र जो है वक्र ओबी क्या है देखेगा, वक्र ओबी पर क्या होता है, ये वक्र के आई का विलेयता वक्र है, के आई का विलेयता वक्र है, तो हम लिख देंगे के आई का विलेयता वक्र है, ये के आई का विलेयता वक्र है, ठीक है ना। यानी कि सॉल्युबिलिटी कर्व है ये के आई का, solubility curve of the K I. इस वक्र पर होता क्या है, इस वक्र पर ठोस के आई तथा विलयन द्रव अवस्था में रहते हैं, ठोस के आई और द्रव विलयन साम्य अवस्था में रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ अगर हम देखें तो P equal to to और C equal to to है, यहाँ पर P equal to to है और C equal to to है, यानी कि यहाँ प्रवस्थाओं की संख्या भी दो है और यहाँ घटकों की संख्या भी दो है। अतः जो स्वतंत्रता की कोटि का मान अगर हम निकालें तो वही F is equal to C minus P plus one में अगर हम वैल्यूज़ को पुट करते हैं तो F equal to two minus two plus one equal to one, यानी कि स्वतंत्रता की कोटि का मान फिर से एक आता है, तो इसको हम एक चर तंत्र वक्र के नाम से भी जानते हैं। तो इस तरीके से हमने वक्र ए ओ और वक्र ओ बी की लक्षण को पढ़ लिए, इनको हमने डिस्क्राइब कर लिया। इसके बाद यदि हम बिंदु ओ पर विचार करें, इस बिंदु पर विचार करें तो ये जो बिंदु है इस बिंदु को हम गलन क्रांतिक बिंदु अथवा हिम क्रांतिक बिंदु कहते हैं, यानी कि इसको हम क्रायोहाइड्रिक पॉइंट के नाम से भी जानते हैं। तो देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में आपसे पूछते हैं कि गलन क्रांतिक बिंदु अथवा हिम क्रांतिक बिंदु या क्रायोहाइड्रिक पॉइंट क्या होता है। तो इस बिंदु पर वक्र एओ तथा बीओ दोनों मिलते हैं तथा इस वक्र पर ठोस जल, ठीक है, तथा ठोस केआई का विलयन, ठीक है ना, ठोस तो बर्फ होता है, ठीक है ना, बिंदु पर क्या क्या रहता है, बर्फ रहता है, ठोस केआई रहता है तथा विलयन, तीन जो है प्रवस्थाएँ साम्य अवस्था में होती हैं। यहाँ पर एक तो आइस सॉलिड और एक जो होता है केआई सॉलिड और एक केआई का विलयन, जो है यहाँ तीन प्रवस्थाएँ साम्य अवस्था में होती हैं। यहाँ अगर हम देखें कि तो डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करें, स्वतंत्रता की कोटि का मान अगर हम ज्ञात करना चाहें तो यहाँ पर F की वैल्यू हम वही निकालेंगे। तो F की वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, F is equal to C minus C minus P plus one. तो F equal to क्या हो गया, देखो दो यहाँ कंपोनेंट, टू कंपोनेंट सिस्टम है और यहाँ पर कितनी प्रवस्थाएँ, अभी मैंने आपको बताई, यहाँ पर तीन प्रवस्थाएँ साम्य अवस्था में, प्लस वन तो ज़ीरो, यहाँ पर डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू ज़ीरो होती है, यानी स्वतंत्रता की कोटि यहाँ पर शून्य होती है बच्चों, ठीक है ना। तो F का मान जो होगा वो ज़ीरो हो गया, इसलिए हम इस बिंदु को अचर बिंदु भी कहते हैं, ठीक है ना, ज़ीरो वेरिएंट पॉइंट भी हम इसको कहते हैं। तथा यहाँ ताप का मान कितना है, यहाँ ताप का मान है minus twenty three degree centigrade. और यहाँ यदि हम कंपोजिशन की बात करें तो यहाँ पर निश्चित संगठन होता है जिसमें बावन प्रतिशत जो है के आई होता है। इस बिंदु पर जो कंपोजिशन होता है वो निश्चित होता है, डेफिनेट कंपोजिशन है यहाँ पर, और यहाँ फिफ्टी टू परसेंट के आई जो है वो उपस्थित रहता है, अस्तित्व में रहता है। तो ये निश्चित ताप व संगठन क्रमशः हिमक्रांतिक ताप तथा हिमक्रांतिक संगठन कहलाते हैं। यहाँ जो इस ताप को minus twenty three degree centigrade ताप को हम हिमक्रांतिक ताप क्रायोहाइड्रिक टेम्परेचर कहेंगे तथा इस कंपोजिशन को हम क्या बोलेंगे, क्रायोहाइड्रिक कंपोजिशन हम कहेंगे, क्रायोहाइड्रिक कंपोजिशन, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमने इसके एओ वक्र, ओ बी वक्र और हिमक्रांतिक बिंदु या गलन क्रांतिक बिंदु की बात हमने करी, क्रायोहाइड्रिक टेम्परेचर और क्रायोहाइड्रिक कंपोजिशन की हमने बात करी, ठीक है। इस बिंदु को हम जीरो वेरिएंट शून्य चर बिंदु भी कहते हैं। ये सब छोटी छोटी सी डेफिनेशन जो है आपके एग्जाम में बेटा पूछी जाती हैं, ठीक है ना। तो इनको आप जो है ध्यान से याद करिएगा, ठीक है, समझ कर याद करिएगा इनको। अच्छा, अब यदि हम क्षेत्र की बात करें तो क्षेत्र एस जो है यहाँ देखें अपन कि इस बिंदु को अगर हम सी मान लें बिंदु और इस बिंदु को हम डी मान लें तो हमारे पास एक क्षेत्र आता है ए सी ओ। तो ए सी ओ क्षेत्र में जो, जो वक्र पर रहता है वही क्षेत्र में भी रहता है। यहाँ देखें तो यहाँ सॉल्यूशन और यहाँ लिख दूँ मैं सॉल्यूशन और आइस जो है वो दोनों एग्जिस्ट करते हैं। तो यहाँ दो प्रवस्था होती है और यहाँ पर देखें तो यहाँ सॉल्यूशन और सॉलिड के आई, यहाँ सॉलिड के आई दोनों यहाँ एग्जिस्टेंस, एग्जिस्टेंस करते हैं। तो यहाँ देखें तो P equal to to होता है, यहाँ भी P equal to to होता है और यहाँ भी P equal to to होता है। तो हम देखें तो यहाँ पर भी यदि हम डिग्री ऑफ फ्रीडम की बात करें क्षेत्रों में, क्षेत्र ए सी ओ और क्षेत्र ये जो ओ बी, ठीक है ना, तथा क्षैतिज रेखा ओ डी के बीच में, ये ओ बी और ओ डी के बीच का जो क्षेत्र है, इस क्षेत्र में यदि हम देखें तो यहाँ P equal to to होगा, C equal to to होगा, है ना, P equal to to होगा, C equal to to होगा। तो F equal to अगर हम यहाँ निकालें तो यहाँ जो डिग्री ऑफ फ्रीडम आता है वो जो है एक आता है। तो हम इसको जो है एक चर तंत्र के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। तो ये जो क्षेत्र है ये क्षेत्र एक चर तंत्र होंगे, ठीक है। अब यदि हम वक्र ओ बी तथा क्षैतिज रेखा ओ डी, ये, ये हमने जो है देख लिया क्षेत्र। इसके बाद अगर हम सी इस यहाँ पर जो क्षैतिज रेखा है सी डी क्षैतिज रेखा है सी डी, इसके नीचे अगर हम देखें तो यहाँ पर भी दो प्रवस्थाएं साम्य अवस्था में, एक तो आइस होगी और एक यूटेक्टिक मिक्सचर होगा, प्लस यूटेक्टिक मिक्सचर, गलन क्रांतिक मिश्रण होगा, यहाँ यूटेक्टिक मिक्सचर होगा। यहाँ भी हम देखें तो सॉलिड के आई होगा, सॉलिड के आई और प्लस यहाँ पर भी यूटेक्टिक मिक्सचर होगा, गलन क्रांतिक मिक्सचर हो, मिश्रण होगा बेटा। तो यहाँ भी दो प्रवस्थाएं होंगी, पी इक्वल टू टू होंगी, सी इक्वल टू टू, तो यहाँ भी जो है डिग्री ऑफ फ्रीडम की वैल्यू वन आएगी। तो इस तरीके से हम जो है वाटर के आई सिस्टम, वाटर के आई सिस्टम को हम यहाँ पर जो डिफाइन कर सकते हैं, है ना। तो अगर हम क्षैतिज रेखा सी ओ डी के नीचे का क्षेत्र देखें तो इस क्षेत्र को, इस क्षेत्र में द्रव प्रवस्था अस्तित्व में नहीं रहती। यहाँ, यहाँ पर द्रव प्रवस्था अस्तित्व में नहीं रहती है, केवल बर्फ और ठोस के आई अर्थात दोनों ठोस प्रवस्थाएं अस्तित्व में रहती है, ठीक है ना। यहाँ यूटेक्टिक और आइस दोनों सॉलिड जो है वो ठोस अवस्था में रहती है। इस प्रकार इस क्षेत्र में एक चर, एक चर तंत्र है यहाँ पर, ये देखें अपन तो एक चर तंत्र है यहाँ, यहाँ और यहाँ दोनों एक चर तंत्र है, ठीक है ना। तो इसको जैसा कि हमने इससे जो है लेड सिल्वर तंत्र में पहले देखा था, ठीक है ना, कि इस क्षेत्र में भी हिमक्रांतिक मिश्रण पाया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ भी जो हिमक्रांतिक मिश्रण है इसमें यहाँ पर जो कंपोजिशन है वो के आई फिफ्टी टू परसेंट होता है, और यहाँ, यहाँ देखें बेटा, यहाँ पर के आई फिफ्टी टू परसेंट होता है और बर्फ होता है फोर्टी एट परसेंट होता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम जो है वाटर और वाटर के आई सिस्टम की व्याख्या हम कर सकते हैं। I hope आपके समझ में आया होगा बेटा। धन्यवाद।